शोल्डर जॉइंट यानी कि कंधे का जोड़ यह तीन हड्डियों से बने अत्यधिक गतिशील एक बॉल और सॉकेट जॉइंट है, यानी कि एक ऐसा जोड़ जिसमें एक हड्डी का बॉल यानी कि गोलाकार उसके सामने वाली हड्डी में बने खांचे में फिट हो जाता है। ह्यूमरस बॉन या हाथ का ऊपरी भाग, क्लेविकल या कॉलर बोन यानी कि हंसली और स्कैपुला या शोल्डर ब्लेड यानी कि कंधे की हड्डी। ह्यूमरल हेड एक ऐसी गेंद जैसी गोलाकार संरचना है जो ह्यूमरस बोन यानी कि हाथ के ऊपरी भाग के शीर्ष पर होता है। क्लेविकल या कॉलर की हड्डी यानी कि हंसली, ब्रेस्ट बोन यानी कि छाती की हड्डी और स्कैपुला यानी कि कंधे की हड्डी के बीच में होती है। स्कैपुला एक समतल त्रिकोणीय हड्डी है जो हमारे कंधे का पिछला हिस्सा और उसका शीर्ष बनाता है। ग्लेनॉइड कैविटी या सॉकेट वो स्कैपुला के हाथ से सबसे निकटतम भाग में एक छिछला गड्ढे जैसा है। ह्यूमरल हेड का बॉल यानी कि गोलाकार हिस्सा इस सॉकेट में फिट बैठता है। आर्टिकुलर कार्टिलेज यानी कि जोड़ों में स्थित उपास्थि एक उत्तंक होता है जो ह्यूमरल हेड को आवृत करता है और ग्लेनॉइड कैविटी के अंदर की सतह पर अंतर्निहित होता है। आर्टिकुलर कार्टिलेज यानी कि जोड़ों में स्थित उपास्थि एक उत्तंक होता है जो ह्यूमरल हेड को आवृत करता है और ग्लेनॉइड कैविटी के अंदर की सतह पर अंतर्निहित होता है। ये मांसपेशियाँ ह्यूमरस के साथ टेंडन यानी कि कंटरा के द्वारा जुड़ी हुई होती है, जो कि मांसपेशियों को हड्डी के साथ जोड़ती मजबूत रेशेदार उत्तंकों से बनी रस्सी है। ये टेंडन के साथ मिलकर रोटेटर कफ यानी कि कंटरा और अस्थिबंधन का एक कठिन आवरण बनाते हैं, जो एक कैप्सूल की तरह है, जो कंधे के जोड़ की हड्डियों को समर्थन करता है और ह्यूमरल हेड को ग्लेनॉइड कैविटी में बिठाए रखता है। ये रोटेटर कफ कंधे के जोड़ को स्थिरता देता है, जिसके कारण बॉल और सॉकेट अपनी योग्य स्थिति में रहते हैं। ये रोटेटर कफ कंधे के जोड़ की गति को विस्तृत श्रृंखला देता है, यानी कि कई तरीकों से हिलने में मदद करता है। कभी-कभी कंधे का जोड़ कोई बीमारी के कारण या चोट लगने से गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त हो सकता है। उदाहरण के लिए आर्थराइटिस यानी कि गठिया के कारण जोड़ों के अंदर आर्टिकुलर कार्टिलेज यानी कि जोड़ों में स्थित उपास्थि घिसने लगती है, जिससे जोड़ों में दर्द होता है और उनकी गतिशीलता कम हो जाती है। रोटेटर कफ को लगने वाली चोटों से, जैसे कि उसके फट जाने से दर्द होता है और कंधे जोड़ की गतिशीलता में कमी आती है। समय के साथ क्षतिग्रस्त रोटेटर कफ वाले कंधे में कफ टीयर आर्थ्रोपैथी की तकलीफ हो सकती है, जो कि एक ऐसी स्थिति है जिसमें इस टीयर की वजह से पैदा हुई असामान्य गति और अस्थिरता के कारण कंधे के जोड़ में आर्थराइटिस यानी कि गठिया होता है। कंधे के जोड़ को गंभीर बीमारी से या उसे लगी चोट का इलाज करने के लिए जॉइंट रिप्लेसमेंट यानी कि जोड़ को कृत्रिम प्रत्यारोपण से बदलने के लिए किया जाने वाला ऑपरेशन जिसकी आवश्यकता हो सकती है। स्टैंडर्ड शोल्डर रिप्लेसमेंट में इस ह्यूमरस हेड के लिए नया बॉल और स्कैपुला जिसके लिए नया सॉकेट बनाने के लिए उत्पादित पदार्थों का उपयोग किया जाता है।
हालाँकि, जब कंधे के जोड़ में हुई बीमारी या लगी चोट कमज़ोर या क्षतिग्रस्त रोटेटर कफ के कारण अधिक जटिल हो जाती है, तब रिवर्स शोल्डर रिप्लेसमेंट आवश्यक हो सकता है। इस रिवर्स शोल्डर रिप्लेसमेंट के कारण कंधे की जोड़ की गतिविधियों की ज़िम्मेदारी कमज़ोर या क्षतिग्रस्त रोटेटर कफ के पास हाथ के ऊपरी हिस्से की डेल्टोइड मांसपेशियाँ ले लेती है। इस मरम्मत के दौरान बॉल और सॉकेट की स्थिति उलट जाती है। सॉकेट का इम्प्लांट ह्यूमरस के सबसे ऊपरी हिस्से में लगाया जाता है, जिस जगह पहले बॉल या हेड था, और बॉल इम्प्लांट को स्कैपुला के साथ जोड़ा जाता है, जिस जगह पहले सॉकेट था। रिवर्स टोटल शोल्डर रिप्लेसमेंट में कंधे के जोड़ पर चीरा रखकर प्रक्रिया की शुरुआत की जाती है। सर्जन कंधे के जोड़ में ह्यूमरस के हेड को अलग करते हैं और उसे वहाँ से निकाल लेते हैं। ह्यूमरस को वहाँ सॉकेट इम्प्लांट लगाने की तैयारी करने के लिए खोखला किया जाएगा। उसके बाद ग्लेनॉइड कैविटी के अंदर की तरफ़ को वो बॉल इम्प्लांट लगाने की तैयारी करने के लिए नई आकृति प्रदान की जाएगी। एक मेटल बेस, यानी कि धातु का आकार, जिसको स्क्रू लगाकर स्कैपुला के साथ जोड़ दिया जाएगा। सॉकेट इम्प्लांट मेटल के स्टेम, यानी कि डंडी पर लगा हुआ होता है, उसे ह्यूमरस में डाला जाएगा। आखिरकार आपके सर्जन सॉकेट इम्प्लांट में बॉल इम्प्लांट को डालकर उसे वहाँ फिट करेंगे, नई जॉइंट का निर्माण करते हैं। इस प्रक्रिया के अंत में त्वचा में रखे गए चीरे को टाँके लेकर बंद कर दिया जाएगा।